सभी साथियों को राम राम, राधे राधे। आई होप आप लोग अच्छे होंगे, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों की प्रिपरेशन चल रही होगी। डेट्स अनाउंस हो चुके हैं जैसा कि आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है। तो सी बी टी टू की जो सीरीज़ हम लोग अपनी कंटिन्यू कर रहे थे तो उसी को एक बार हम लोग देखते हैं, ठीक है। आज जो हम लोग पेपर अभी हमारा कंटिन्यूएशन में चल रहा है वो 30 अगस्त का पेपर चल रहा है, ठीक है। 30 अगस्त 2019 को हुआ जो था जो पेपर वो हमारा कंटिन्यूएशन में चल रहा है। टोटल सीरीज का ये पांचवा पार्ट आज आप लोगों को मिलने वाला है, ठीक है। वैसे ये सेकंड पार्ट अगर देखा जाए, ईयर वाइज देखा, डेट वाइज देखा जाए, शिफ्ट वाइज, तो ये आपके पास पांचवा पार्ट आपके पास रहेगा, ठीक है। टोटल पांचवा पार्ट, वैसे दूसरा पार्ट आपके पास रहेगा। आपको ये सीरीज पूरी कंप्लीट करनी है। इसके बाद मैं आप लोगों को आपको जैसा बताया हुआ है कि मैकेनिक्स या फिर प्रोडक्शन जो है, जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं सभी क्वेश्चंस हम लोग क्या करेंगे, लेकर चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। इंपॉर्टेंट अपडेट इस वजह से है क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर क्या है मिलने वाली है। क्या है आपके पास RRB JE नेविगेटर के बारे में। ये RRB JE नेविगेटर है क्या, ठीक है। सीबीटी वन के लिए क्या है भाई, ये रामबाण साबित होगा, ठीक है। 6 दिसंबर से चौबीस बारह दिसंबर तक आपके पास क्या है सर, आपके पास बारह दिसंबर तेरह दिसंबर तक आपके सॉरी तक पेपर है, 13 दिसंबर 2024 तक आप लोगों के पेपर है। ये जो नेविगेटर है ये एक ई बुक है, ठीक है, ई बुक है। इसमें आपके पास कंप्लीटली, कंप्लीटली पीवाईक्यूज है, ठीक है, कंप्लीटली पीवाईक्यूज हैं, वो भी सॉल्व्ड पीवाईक्यूज हैं, ठीक, फुल्ली सॉल्व्ड आपके पास क्या सर, मतलब तीन हजार बानवे, तीन हजार सात सौ बानवे क्वेश्चन, मतलब लगभग अड़तीस सौ क्वेश्चन आपके पास, थर्टी एट हंड्रेड क्वेश्चंस का एक सेट है, पूल है, जिसकी हेल्प से, जिसकी हेल्प से आप लोग क्या कर सकते हो भाई, अपना जो रास्ता है सीबीटी टू का गेट है वहां तक क्या कर सकते हो भाई, पहुंच सकते हो। इसका जो प्राइस है मात्र दो सौ बाईस रुपए है। कहाँ से आपको मिलेगी, आपको क्यूआर कोड एक दिख रहा होगा मेरी फोटो के जस्ट पास में, वहां से आपके पास क्या है, वहां से आप इसको स्कैन करके परचेज कर सकते हैं, या गूगल ई बुक्स जो आपके पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा वहां से भी आप जाकर इसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आप लोगों को बताना चाहेंगे यहाँ पर RRB JE navigator e book जो है वो Mechanical engineering का भी है, ठीक है। ये कंप्लीटली इसमें सॉल्व क्वेश्चन है, 4041 क्वेश्चंस हैं इसमें आपके पास, कंप्लीटली पेपर सॉल्व है, ठीक। चौदह, चौदह जो है वो आपके पास क्या है, सॉल्व पेपर्स हैं 2019 के, 15 के, 14 के सभी मिलाकर, ठीक। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें तो इसमें जो प्राइसिंग रहने वाली है, जो प्राइस रेंज रहने वाली है वो आपके पास क्या सर, तीन सौ तैंतीस रुपये प्लस जीएसटी जो है वो आपको क्या है यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तीन सौ तैंतीस रुपये प्लस जीएसटी आपको देखने को मिलेगी। और ये आपको कहाँ पर आपके पास, अ, देखने को मिलेगी। ये बेसिकली तीन सौ तैंतीस रुपए में इंक्लूडिंग जीएसटी है, यहाँ पर जीएसटी नहीं है। ने जो आपकी सीबीटी वन वाली बुक है उसके अंदर आपको जीएसटी जो है वो देखने को मिलेगी। ठीक, यहाँ पर ये क्यूआर कोड आपको यहाँ पर मेंशन्ड है, यहाँ पर क्यूआर कोड पर जाकर आप इसको स्कैन कर सकते हो। यहाँ पर आपके पास क्या है, यहाँ पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ और वहाँ से आप लिंक ले लो, ठीक है, वहाँ से चले जाओ। यहाँ पर सभी सॉल्व क्वेश्चन हैं, जितने भी तरीके के क्वेश्चन हैं, मतलब आपके पास पूरा, अगर आपके पास ये आप इतना कर लेते हो ना तो फिर आपको 60 टू 70 परसेंट क्वेश्चन, 60 से 70 परसेंट क्वेश्चन आपको हूबहू पेपर के अंदर वैसे ही मिलने वाले हैं, या उन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस आपको वो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए अपने क्लास की सेशन को आज शुरुआत करते हैं, ज़्यादा समय नहीं अपना व्यतीत करते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ से आपसे बोल रहा है which of the following statement is true. यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, किसकी बात किया है, angle decor. Angle decor is a small variation of autocollimator. Angle decor is a small variation of bevel protractor. Angle decor आपके पास स्मॉल वेरिएशन क्लिनोमीटर में होता है, या फिर आपके पास किसमें होता है, साइन बार में होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो आपके पास किसकी बात करें, तो अगर बात किया है एंगल डिकोर, तो बेसिकली आपके पास क्या है भाई, ये एक तरीके से क्या है सर, स्लोप मेजरिंग के लिए हम लोग यूज करते हैं। वहाँ पर हमारे पास जब स्लोप मेजर करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास क्या आता है सर, आपके पास यहाँ पर वेरिएशन आपको देखने को मिलता है। तो आपके पास क्या सर, ये, ये एंगल डिकोर जो है स्मॉल वेरिएशन किसके अंदर होता है, ऑटोकोलियोमीटर के अंदर। ऑटोकोलियोमीटर के अंदर आपके पास क्या है, आपके पास ये होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा दोस्तों, ये सही हो जाएगा। बाकी बात करें बेवल प्रोटेक्टर आपके एंगल मेजर के लिए, मेजर करने के लिए, साइन, साइन बार आपके पास एंगल मेजर करने के लिए किसी एक सर्टेन हाइट पर, किसी एक सर्टेन हाइट्स की हेल्प से या विद द हेल्प ऑफ जो आपके पास स्टैंडर्ड गेजेस होते हैं उनकी हेल्प से आप लोग क्या करते हो, यहाँ पर एंगल को मेजरमेंट करते हो। यहाँ पर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है, ये क्वेश्चन देखो थोड़ा सा क्या है, कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं थोड़ा सा टिपिकल बनाए गए थे जिनको आप बिना लैब मैनुअल के सॉल्व ही नहीं कर सकते, मतलब जनरली नहीं देखे जाते हैं। मतलब अगर ये बोला जाए कि ये आईटीआई बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपके पास यहाँ पर रखे गए हैं तो बिल्कुल कहना गलत नहीं होगा। यहाँ पर अगर बात की जाएगी coating, coating factor, the coating factor for heavy coated electrode, heavy coated electrode के लिए आपके पास क्या है सर, कोटिंग फैक्टर कितना होता है। कोटिंग फैक्टर की अगर हमने बात किया तो कोटिंग फैक्टर आपके पास अगर हमने सीएफ की बात किया तो यहाँ से आपके पास देखो रेंज नोट कर लो 1.6 से 2.2, ये आपके पास किसके लिए सर, हैवी कोटेड के लिए होता है। ठीक, आपके पास अगर हमने बात किया सर सीएफ आपके पास क्या सर 1.4 से 1.7 तक आपके पास क्या सर 1.7 तक ये किसके लिए होता है सर, ये आपके पास मीडियम के लिए होता है, मीडियम कोटेड के लिए। सीएफ अगर आपके पास क्या सर 1.2 से लेकर 1.35 तक, तो ये आपके पास क्या भाई लाइट कोटिंग के लिए होता है। इसके लिए होता है लाइट कोटिंग के लिए होता है। तो यहाँ पर अगर बात करेंगे कोटिंग फैक्टर हैवी, तो ऑप्शन ए आपके पास क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं the science, the science which deals with the action of forces on bodies such that the bodies are in rest. मतलब आपसे क्या बोला है, आपसे बोला गया है आपके पास the science which deals with the action of forces on bodies which that the bodies are in rest, मतलब जब रेस्ट की कंडीशन में आपके पास होती है तो जो फोर्सेस लगते हैं, जो कंडीशन होती है उसको क्या बोलते हैं। देखो अब यहाँ पर आपके पास दो चीजें होती हैं, ठीक है, दो चीजें आपके पास होती हैं। कंडीशन आपके पास कितनी होती है, कंडीशन ऑफ मोशन अगर आप बात करोगे तो ये दो तरीके की, ठीक, कंडीशंस, ठीक है। कंडीशंस आपके पास कैसी हो सकती हैं, आपके पास स्टैटिक कंडीशन हो सकती है, स्टैटिक जब आपकी बॉडी रेस्ट में हो, और दूसरी आपके पास क्या होती है, डायनामिक्स। दूसरी आपके पास क्या होती है, डायनामिक्स आपके पास होती है, ठीक। ये रेस्ट की कंडीशन होती है, ठीक, जब बॉडी रुकी हुई होती है तब आपके पास रेस्ट की कंडीशन, और जब आपकी बॉडी कुछ मोशन कर रही होती है तो आपके पास क्या सर, तब आपके पास क्या है सर, डायनामिक्स की कंडीशन। तो रेस्ट की कंडीशन, स्टैटिक्स, डायनामिक्स की कंडीशन की बात करेंगे तो यहाँ पर दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी, दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी। फर्स्ट वन आपके पास क्या है, फर्स्ट वन अगर हमने यहाँ से बात किया, ठीक, फर्स्ट वन हमने अगर यहाँ से बात की तो ये आपके पास क्या है, इसमें आपके पास आपको देखने को मिलेगा क्या सर, काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स, और आपके पास दूसरा क्या, आपके पास काइनेटिक्स, ठीक है, दूसरा आपके पास क्या सर, काइनेटिक्स, ठीक। अब यहां पर आप बात करोगे काइनेमेटिक्स, यहां पर हम लोग फोर्स को कंसीडर करेंगे, फोर्स कंसीडर करेंगे, लेकिन फोर्स के इफेक्ट को कंसीडर नहीं करेंगे। And force effect, force effect not consider, इसको कंसीडर नहीं करते, इसको कंसीडर नहीं करते, नॉट कंसीडर। यहां पर force and force effect both consider, force effect both consider. तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, ये चीज आपको क्या रखनी है बेटा, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर दोनों चीजें कंसीडर करेंगे। तो जनरली अगर आपसे बात किया जाएगा तो काइनेटिक्स को बहुत जगह हम लोग डायरेक्टली डायनामिक्स भी बोल देते हैं। तो यहाँ पर स्टैटिक्स होगा, स्टैटिक्स के अंदर मतलब आपके पास क्या सर, कोई भी जब बॉडी आपकी रेस्ट में है, रेस्ट में जो है जब फोर्सेस लगाओगे तो बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं सर, हमारे पास स्टैटिक की कंडीशन है। कैसी कंडीशन है, स्टैटिक की कंडीशन हमारे पास है, ठीक है। चलिए तो अभी हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर क्या बोलते हैं, द आर्टिफिशियल एक्टिविटी, ठीक है, एक आर्टिफिशियल एक्टिविटी है, ह्यूमन मेड एक्टिविटी है, ठीक, विच इंडिकेट्स दैट, क्या इंडिकेट करता है, an activity following it can not be started unless the preceding activity is completed. मतलब आपके पास कोई एक्टिविटी आपकी स्टार्ट नहीं हो सकती जब तक आपकी प्रीसीडिंग एक्टिविटी, मतलब पुरानी एक्टिविटी जो है वो कंप्लीट ना हो, तो इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, total float, dummy, even, free float. तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो इसको सर हम लोग क्या बोलते हैं, मतलब आपके पास क्या सर, जो आर्टिफिशियल एक्टिविटी होती है, आर्टिफिशियल एक्टिविटी जो है, मतलब तो जो आप यूज करोगे, ठीक है, कि जब पुरानी पिछली एक्टिविटी पूरी हो जाएगी तब हमारे पास आगे प्रोसेस बढ़ेगी, तो वहां पर जो एक्टिविटी अगर हम लोगों को कहीं पर यूज करनी होती है तो वो हम लोग एक एक्टिविटी मांगते हैं, डमी एक्टिविटी, ठीक है। तो हमारे पास क्या होती है, वो हमारे पास डमी एक्टिविटी हमारी होती है जिसका हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। डमी एक्टिविटी हमारे पास क्या होती है, आपके पास होती है। बाकी आपके पास जो भी पूरे प्रोजेक्ट में जो भी प्रोसेसेस फॉलो हो रही होती हैं वहां पर जब फास्ट या स्लो करना होता है तो डमी एक्टिविटी का हम लोग यूज कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। In inventory, in inventory planning, in inventory planning, ठीक है, in inventory planning extra inventory is unnecessary, मतलब इन्वेंट्री प्लानिंग के अंदर जो एक्स्ट्रा इन्वेंट्री है वो अननेसेसरी है। Carried to the end of the planning period when using the lot size decision policies, when using the lot size decision policies। तो इस पर डिसीजन जो है, मतलब एक्स्ट्रा इन्वेंट्री जो है वो बेसिकली क्या है सर, अननेसेसरी है, ठीक। Basically end of the planning period में जब भी आपको ऐसा कोई भी डिसीजन लेना होता है, इन्वेंट्री प्लानिंग करनी होती है, तो फिर वो आप किस प्रोसेस के थ्रू करते हो, किस प्रोसेस के थ्रू इन सभी चीजों पर आप लोग ध्यान देते हो, तो आप, आपको ये बताना है, ठीक। आपको क्या करना है बेटा, यही बताना है। तो अगर हम बात करें EOQ lot size, lot for lot production, ठीक है, आपसे बात किया sir parts period, total cost balancing, EPQ, ठीक है, ईपीक्यू लॉट साइज। तो यहां पर आपके पास अगर हमने बात किया, ठीक है, तो आपके पास बात किया तो ईओक्यू, ठीक है, ईओक्यू की बात करते हैं तो ईओक्यू बेसिकली क्या होता है, ये होता है आपके पास क्या sir, economic, economic, economic order, economic order quantity. क्या होता है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जो है वो होता है। क्या होता है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जो है वो बेसिकली हमारे पास होता है, ठीक। तो ईओक्यू जो है, ईओक्यू की हेल्प से ही हम लोग क्या बताते हैं, हमारे पास लॉट के साइजेस जो हैं बनाते हैं, कितने लॉट के साइज हमको ऑप्टिममली, ऑप्टिमली रिक्वायर्ड है वो हम लोग यहाँ पर निकालते हैं। ईओक्यू को निकालने पर बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं। टू डी सीओ अपॉन में क्या सर, सी एच, ये आपके पास क्या होता है सर, फॉर्मूला होता है। इसको आप लोगों को ध्यान रखना है, इसको आपको ध्यान रखना है। आपके पास क्या सर, ये आपके पास क्या है भाई, ये आपके पास बेटा फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले को आपको ध्यान रखना है। बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस इस पर, इस फॉर्मूले, इस, इस फॉर्मूले पर बेस्ड आपसे क्या है ऑलरेडी पूछे गए हैं और क्या है और पूछे भी जाएंगे, और पूछे भी जाएंगे। तो इस, इस फॉर्मूले को आपको क्या रखना है बेटा, ध्यान रखना है। क्लियर है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट कैटेगरी में था। डिफिकल्ट कैटेगरी में आप इसलिए बोल सकते हो क्योंकि आपके पास इंडस्ट्रियल, देखो कंप्लीटली इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग नहीं है सब्जेक्ट की, सब्जेक्ट का पहले समझो। वहां पर आपके पास जो सब्जेक्ट दिया है जेई में वो इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट है, ठीक है। क्या है बेटा, मैनेजमेंट है, ठीक। तो इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपके पास, यहाँ से अगर चर्चा के विषय को आगे बढ़ाते हैं तो इमर्सन एफिशिएंसी जो है, Emerson efficiency plan of wage incentive system, the bonus is paid, bonus किसको मिलेगा, ठीक है, बोनस जो है इमर्सन एफिशिएंसी प्लान के हिसाब से वो किसको दिया जाना चाहिए, ठीक है। वर्कर जो टाइम आपका बचा है, नहीं, सभी वर्कर को नहीं। अब ये तो जनरली आपके पास क्या है, इन दोनों पर तो आप इजिली क्या कर लोगे, इजिली आप लोग क्या कर लोगे भाई, मतलब एलिमिनेट कर लोगे। अब बचे दो ऑप्शंस, वर्कर जिसकी परफॉर्मेंस जो है 50% एफिशिएंसी से ज्यादा है उसको बोनस दिया जाना चाहिए, या फिर वर्कर जिसकी एफिशिएंसी जो है वो 67% अप्रोक्सीमेट वहां से ज्यादा है। तो वर्कर जिसकी एफिशिएंसी 66.67% एफिशिएंसी से आपके पास क्या है सर, ज्यादा है, बेसिकली वहां पर आपके पास क्या है सर, वहां पर उसको क्या दिया जाना चाहिए, बोनस दिया जाना चाहिए। उसको क्या मिलना चाहिए, बोनस मिलना चाहिए एज पर, एज पर आपके पास किससे sir, as per Emerson's efficiency plan, as per Emerson's efficiency plan, efficiency plan, as per Emerson's efficiency plan के हेल्प से आपको ये चीजें जो है वो मिलनी चाहिए। ऑप्शन आपके पास क्या है सर, डी आपका आंसर करेक्ट, डी आपके पास क्या है सर, आंसर आपका करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। यहां से क्या कह रहा है, the rate of change of displacement of a body, the rate, the rate of change of displacement of a body is called, मतलब जो रेट ऑफ चेंज है कि क्या आपके पास डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी, इसको क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, मोमेंटम या फिर इंपल्स, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं। तो यहां से अगर आप चर्चा करोगे, यहां से अगर आप चर्चा करोगे तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट की बात किया है तो बेसिकली आपके पास लेट सपोज क्या सर, एक पॉइंट से ए पॉइंट और लेट सपोज ये कोई बी पॉइंट, इनके बीच में कोई भी डिस्प्लेसमेंट हुआ, कितना हुआ, एक्स का डिस्प्लेसमेंट हुआ। अब एक्स का जो डिस्प्लेसमेंट है ये टाइम के रिस्पेक्ट में जब चेंज करता है तो क्या मिलता है सर, वेलोसिटी मिलता है, वेलोसिटी मिलता है। इसकी यूनिट मीटर पर सेकेंड आपके पास होती है तो वेलोसिटी, ठीक है। इसी तरीके से एक्सेलरेशन की बात करेगा तो भाई आपके पास rate of change of velocity, ठीक है, rate of change of velocity, ठीक है। चलिए तो ये आपके पास हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आपके पास यहाँ पर velocity is the correct answer. Next question, ठीक, अभी पूछा क्या है आपके पास, मैसरिन इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, मैसरिन इंस्ट्रूमेंट से हम लोग क्या मेजर करते हैं, क्या एसेस करते हैं, ग्रूव की डेप्थ, ठीक है, इंटरनल डायमीटर, इंटरनल डायमीटर, देखो डायमीटर की जहां पर आएगा, किसी भी ग्रूव की डेप्थ की बात आएगी तो वहां पर डेप्थ गेजेस की बात आएगी, इंटरनल डायमीटर की बात आएगी तो वहां पर माइक्रोमीटर की बात आएगी, इंटरनल एंगल्स की बात आएगी, एंगल्स के लिए तो हम लोग क्या करते हैं भाई, आपके पास बेबल प्रोटेक्टर हो गया, साइन बार्स हो गया, ठीक, इन्हीं का यूज करते हैं। अब यहां पर क्या बच गया sir, surface irregularity, surface irregularity, surface irregularity को चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं सर, इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन आपके पास डी जो है वो करेक्ट, ऑप्शन डी जो है वो हमारे पास क्या सर, ऑप्शन डी हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारे पास क्या हो जाएगा भाई, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, टर्निंग, सॉरी ट्रूइंग, ट्रूइंग जो है, ठीक है, ट्रूइंग जो है वो आपके पास प्रोसेस है, ट्रूइंग जो है वो आपके पास प्रोसेस है, ठीक है सर। ये आपके पास किसकी प्रोसेस है, ठीक, ट्रूइंग आपके पास किसकी प्रोसेस है? Heating the metal to critical temperature, powder metallurgy की, मेटालिक कोटिंग की, change the shape of grinding wheel. देखो ट्रूइंग हम लोग क्या करते हैं, ट्रूइंग में हमारे पास जो शेप होती है ग्राइंडिंग व्हील की वो खराब हो जाती है, उसको चेंज करने का काम करते हैं। Dressing is different thing, truing is different thing. तो जो शेप है बेसिकली बैलेंसिंग जो है, बैलेंसिंग जो है उसको हम लोग इंप्रूव करते हैं किसके अंदर, ट्रूइंग के अंदर। तो ये ध्यान रखना, truing is associated with grinding wheel, grinding, grinding से एसोसिएटेड है ग्राइंडिंग व्हील की ट्रूइंग हम लोग, ट्रूइंग हम लोग क्या करते हैं भाई, करते हैं, ठीक है। बेसिकली शेप को चेंज करने के लिए चेंज इन शेप, ठीक है, चेंज इन शेप मतलब या फिर यहाँ पर आपके पास और रिलेटेड टू बैलेंसिंग, कहीं पर आपको बैलेंसिंग से रिलेटेड कुछ दिया हो तो उसका मतलब आपको यही समझना है, ठीक है, रिलेटेड टू बैलेंसिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। The diffusing hardening element, the diffusing hardening element in case of carburizing process, the diffusing hardening element in case of carburizing process is nickel, manganese, chromium, carbon. यहां पर डिफ्यूजिंग एलिमेंट आपके पास क्या है, निकल, मैंगनीज, क्रोमियम, कार्बन, क्या है बताइए। देखिए यहां पर बात करते हैं किसके अंदर, diffusing hardening element in case of a carburizing process. Carburizing process की बात किया तो कार्बन, कार्बोराइजिंग प्रोसेस की बात किया तो कार्बन, कार्बन के बाद जब इसका डिफ्यूजन कराओगे तो इसके बाद आपको क्या sir, heat treatment, after, after that heat treatment require, after that आपके पास क्या सर, हीट ट्रीटमेंट आपको रिक्वायर्ड होगा ही होगा, ठीक। आपके पास अगर नाइट्राइडिंग प्रोसेस कर रहे हो, ठीक है, नाइट्राइडिंग प्रोसेस कर रहे हो तो बेसिकली डिफ्यूजन कराते हो, डिफ्यूजन ऑफ, ये लास्ट, शायद लास्ट सेशन में डिस्कस हुआ था ना, diffusion of nitrogen and heat treatment, after heat treatment not required. यहां पर हीट ट्रीटमेंट आपके पास क्या होता है भाई, रिक्वायर्ड नहीं होता है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन बहुत पूछता है, बैक हैंड टेक्निक, ठीक है, back hand technique, back hand technique जो है वो आपके पास क्या होती है, ठीक, किसके अंदर, ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग के अंदर। ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग के अंदर मतलब आपके पास क्या सर, यहां पर आपके पास कॉम्बिनेशन किसका है, सी टू एच टू और आपके पास ओ टू का कॉम्बिनेशन है, सी टू एच टू और ओ टू का कॉम्बिनेशन है। तो यहां पर हम लोग इसको क्या बोलते हैं, देखो ये ध्यान रखना कि कहीं पर अगर आपसे पूछेगा बैकवर्ड टेक्निक या बैक हैंड टेक्निक, ठीक है, बैक हैंड टेक्निक, तो यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं राइट वर्ड, ठीक है, मतलब राइट वर्ड, ठीक। और जिसको यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, फोर हैंड, ठीक है, फोर हैंड, उसको क्या बोलते हैं भाई, उसको बोलते हैं हम लोग लेफ्ट वर्ड, ठीक है, उसको बोलते हैं हम लोग लेफ्ट वर्ड, ठीक, ये चीज ध्यान रखना। तो बैक हैंड टेक्निक का मतलब आपके पास क्या भाई, राइट वर्ड टेक्निक, मतलब बैक हैंड का मतलब आप समझना कि सही है, ठीक है, बैक हैंड क्या है, सही है, बैक हैंड सही का मतलब क्या, बैक हैंड राइट वर्ड टेक्निक है, राइट वर्ड टेक्निक आपके पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following formulas represent given frame is a perfect frame. कौन सा परफेक्ट फ्रेम है? तो परफेक्ट फ्रेम के लिए ये बेसिकली ट्रस से क्वेश्चन है, ट्रस से क्वेश्चन है, तो परफेक्ट फ्रेम के लिए, परफेक्ट फ्रेम के लिए, ठीक है, परफेक्ट, परफेक्ट के लिए, परफेक्ट फ्रेम के लिए, परफेक्ट फ्रेम के लिए यहाँ पर क्या होता है sir, m equals to two J minus three, m equals to two J minus three. M क्या है, m आपके पास क्या होता है, number of, number of member, ठीक है, नंबर ऑफ मेंबर। J आपके पास क्या है, number of joint, number of joint, ये आपके पास क्या है, J है, ठीक है। M equals to two J minus three, यहाँ पर n दे रखा है तो n equals to two J minus three, option D correct है। लेकिन इसके दो केसेस और होते हैं, तो दोनों केसेस पर भी चर्चा थोड़ी सी बन जाए। तो एक तो परफेक्टनेस हो गई, ये परफेक्ट फ्रेम हो गया। अगर आपसे कोई बोल देगा कि आपके पास कैसा है भाई, डिफिशियंट ट्रस है, डिफिशियंट फ्रेम है, डिफिशियंट फ्रेम है, तो इस कंडीशन में आपके पास मेंबर जो है वो आपके पास मेंबर की नंबर कम होगी किससे सर, टू जे माइनस थ्री से। अगर बोल दिया कि भाई रिडंडेंट है, रिडंडेंट ट्रस है, रिडंडेंट फ्रेम है, ठीक है, तो वहाँ पर आपके पास मेंबर की नंबर जो है वो ज्यादा हो जाएगी किससे, टू जे माइनस थ्री से। ये तीनों केसेस आपको ध्यान रखने हैं। परफेक्टनेस पूछा है तो इस बार हो सकता है कुछ चीजें बदलकर पूछ ली जाए, कुछ चीजें बदलकर पूछ ली जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर यहां पर चर्चा के विषय को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। When a rectangular beam, rectangular beam is a loaded vertically downward, मतलब आपके पास कोई रेक्टेंगुलर बीम है, क्या है आपके पास कोई रेक्टेंगुलर, कोई रेक्टेंगुलर बीम, रेक्टेंगुलर बीम है जिस पर आपके पास क्या है भाई, डाउनवर्ड फोर्सेस लगे हुए हैं, ठीक। कैसी बीम, कुछ इस तरीके की बीम हो गई, ठीक, इस पर आपने क्या कर दिया, इस पर आपने डाउनवर्ड फोर्सेस को लगा दिया, ठीक, डाउनवर्ड फोर्सेस को आपने क्या कर दिया, लगा दिया। The maximum compressive stress, maximum compressive stress. अब ये बीम पर अगर लोड लगाओगे तो बीम में कुछ इस तरीके का चेंजमेंट आएगा, इस तरीके का चेंजमेंट आपके पास आएगा, ठीक, कुछ इस तरीके का चेंजमेंट आपके पास आएगा, ऊपर वाली लेयर हो गई, नीचे वाली लेयर आपके पास कुछ ये हो गई, ठीक। तो यहां से अगर आप चर्चा करोगे तो मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस कहां पर होगा। अब देखो कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो टेंसाइल कहां पर होगा, बाहर की तरफ कौन जा रहा है, बाहर की तरफ आपके पास भाई बॉटम लेयर जा रही है। बॉटम लेयर आपके पास क्या है, बॉटम लेयर आपके पास बाहर की तरफ जा रही है, तो बाहर की तरफ जाना, जब बाहर की तरफ फोर्स लगाता है, लगता है, तब हमारे पास क्या होता है, तब हमारे पास होता है वहां पर टेंशन, वहां पर हमारे पास क्या होता है भाई टेंशन। और आपके पास मैक्सिमम टेंशन की बात करेंगे तो हमारे पास बॉटम लेयर, और मैक्सिमम कंप्रेशन की बात करेंगे, ये आपके पास क्या है भाई, टॉप लेयर आपकी दब जा रही है, टॉप लेयर आपके पास दब जा रही है, तो ये क्या कंसीडर करेगी, ये क्या कंसीडर करेगी, ये आपके पास क्या करेगी, मैक्सिमम कंप्रेशन इसमें होगा। मैक्सिमम कंप्रेशन क्या होगा आपके पास इसके अंदर होगा। तो मैक्सिमम कंप्रेशन के लिए आपके पास top layer, top layer is the correct answer. अब न्यूट्रल, न्यूट्रल लेयर पर अगर बात करेंगे, ठीक है, मतलब न्यूट्रल एक्सिस पर बात करेंगे, इस बीम की न्यूट्रल एक्सिस होगी कोई, इस बीम की न्यूट्रल एक्सिस पर ना, ना टेंशन होगा ना ही कंप्रेशन होगा, ना टेंशन ना कंप्रेशन। चलिए ठीक, अभी आप सभी साथियों को बता दें कि आप लोगों के लिए GATE ACADEMY आपका अपना परिवार, ठीक है, सीबीटी वन के लिए बैच जो लॉन्च किया है वो मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में है। छह दिसंबर से आपके पेपर शुरू हैं, ठीक है। आप क्या कर सकते हो भाई, जाकर बिल्कुल एनरोल करिए, जिससे आपके कोई भी अगर टॉपिक्स नहीं कंप्लीट हैं, टॉपिक्स रह गए हैं, उनको कंप्लीट करने में आपको क्या मिलेगी, हेल्प मिलेगी। तो आप बिल्कुल जाइए और इसको कंप्लीट करिए, ठीक है। इसको परचेस करिए, कैसे परचेस करना है, एप्लीकेशन से जाकर परचेस कर सकते हैं या फिर वेबसाइट पर जाकर। सीबीटी वन और सीबीटी टू का बेटा कॉम्बो बैच है, वो भी परचेस कर सकते हैं, जिसकी कॉस्टिंग मात्र सात सौ सतहत्तर रुपए है। कंप्लीटली रिकॉर्डेड बैच है, आप जाइए प्रैक्टिस करिए, ठीक है, पढ़िए, जो टॉपिक नहीं पढ़ा है वो आप लोग क्या करिए भाई, पहले कंप्लीट करिए, उसके बाद आप आगे बढ़ जाइए, ठीक है। इसी तरीके से मैं आप लोगों को बताऊं कि RRB JE का जो सीबीटी वन का नेविगेटर है वो भी आप जाकर परचेस कर सकते हैं। कहां से, आपके पास, आपके पास गूगल ई बुक से, ठीक है, गूगल ई बुक से, या फिर आपको यहां पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां से, वहां पर क्लिक करके, या फिर आपको ये क्यूआर कोड मेरी फोटो के बगल में दिख रहा होगा, यहां से आप जाकर परचेस कर सकते हैं। सिर्फ इतना करके जाओगे तो हंड्रेड परसेंट आपका जो है सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा सीबीटी वन के अंदर। सीबीटी वन के अंदर आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन जो है वो हो जाएगा, जो आपके पेपर छह तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं उनमें, ठीक है। इसी तरीके से मैकेनिकल की ई बुक आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। CBT two main cut off deciding factor है, डिसाइडिंग फैक्टर है तो जो नॉन टेक्निकल और टेक्निकल के जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी का ये क्या है, कंप्लीट सॉल्यूशन है। आप जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। परचेस कहां से, इस क्यूआर कोड के हेल्प से, या फिर आप गूगल ई बुक्स के माध्यम से क्या कर सकते हैं, गूगल ई बुक्स के माध्यम से इसको परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया होगा, वहां पर भी जाकर RRB JE के नेविगेटर को परचेस कर सकते हैं Mechanical engineering सीबीटी टू के लिए, ठीक है। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं। जो भी साथी गेट, गेट में इंटरेस्टेड हैं, गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए भी कुछ कोर्सेज हैं, ठीक है। पच्चीस के लिए, छब्बीस के लिए, सत्ताईस के लिए आप लोग जाकर इसको भी एक्सेस कर सकते हैं वेबसाइट से या फिर एप्लीकेशन से। कुछ और कोर्सेज हमारे RRB JE, SSC JE, campus recruitment, आपके पास all state A E J, A N J, smart courses भी प्रोवाइड प्रेजेंट हैं, डोपामीन, डोपामाइन कोर्सेज भी प्रेजेंट हैं, उनके कॉम्बोज भी प्रेजेंट हैं, ठीक। आप सब्जेक्ट वाइज कॉम्बोज भी क्या कर सकते हो, परचेज कर सकते हो। इंजीनियरिंग सर्विसेज का नॉन टेक भी परचेज कर सकते हो। सभी का सभी पूरा एक पैकेज आपको मिल जाएगा बेटा GATE ACADEMY की वेबसाइट पर, या फिर आप GATE ACADEMY के ऑफिशियल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। Mechanical engineering जो भी गेट, अच्छा, गेट दे रहे हैं छात्र दो हज़ार पच्चीस में, उनके लिए क्या है भाई, टेस्ट सीरीज भी है, टेस्ट सीरीज भी परचेज कर सकते हैं। मात्र तीन सौ तैंतीस रुपए में टेस्ट सीरीज आप लोगों को मिल जाएगी गेट की। एप्टीट्यूड की ई बुक परचेज कर सकते हैं, एप्टीट्यूड की ई बुक परचेज कर सकते हैं दिए गए आपके पास इसके साथ, ये क्यूआर कोड के साथ, ठीक।
जो अब Mechanical engineering आप लोग पढ़ रहे हो तो आपको ऐसा है कि बहुत सारी चीज़ों की आपको कोई कॉन्सेप्ट बुक से भी पढ़ने रहेंगे, तो उसके लिए आप हार्ड कॉपी को क्या कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं। ये आपको घर पर आपके डिलीवर करी जाएगी दोनों बुक्स, मतलब दो वॉल्यूम्स में है, वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2। वॉल्यूम 1 के सब्जेक्ट्स आपके पास आपको कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, ठीक, और वॉल्यूम 2 के सब्जेक्ट्स जो हैं वो कुछ आपके पास इस तरीके से हैं। ये सब्जेक्ट आपके पास वॉल्यूम 2 में रहने वाले हैं। आप इनको कैसे परचेस कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां से भी परचेस कर सकते हो। क्यूआर कोड्स यहाँ पर क्या है लगे हुए हैं वॉल्यूम 2 वॉल्यूम 1 के लिए, इनसे भी जाकर आप क्या कर सकते हो, परचेज कर सकते हो, ठीक है। चलिए अभी आगे की तरफ चलते हैं, अपने क्वेश्चंस पर थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। यहां से देखिए बहुत जबरदस्त क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब one two five, अब one two five M M diameter cutter has ten teeth. यहां पर आपके पास क्या है सर, आपके पास, अ, 10 टीथ हैं। Operating a cutting speed of a 14, metre per minute, transverse a table 100 M M per minute, the feed per tooth. यहां पर आपसे पूछा है क्या सर डायमीटर की बात किया तो आपके पास क्या सर वन टू फाइव एम एम आपके पास डायमीटर है, टीथ कितना है आपके पास 10 टीथ है, ठीक। अब आपसे क्या पूछिए, feed per minute, feed per minute पर बात हमारे पास हुई है तो ये कितना है 14 मीटर पर मिनट आपके पास क्या है भाई, ये फीड आपको प्रोवाइड हो रही है, ठीक, 14 मीटर, अ, आपके पास फीड है। सारी चीजें एमएम में दे रखी हैं तो इसको भी एमएम में बदल लो, 14 इंटू आप क्या कर लो सर 1000, दैट मीन्स यहाँ से क्या सर चौदह हजार, चौदह हजार एम एम पर मिनट, ठीक है, चौदह हजार एम एम पर मिनट। अब यहाँ पर आपको पता है सर v इक्वल्स टू क्या होता है सर, पाई डी एन होता है, पाई डी एन होता है। तो वी के निकालने के लिए फीड बेसिकली आपके पास क्या सर ये एम एम पर मिनट में दे रखा है तो इसको निकाल सकते हो 14,000 यहाँ से equals to pi equals to pi into one two five into N, one two five into N. अब देखो आपके पास कैल्सी जो है वहां पर प्रेजेंट रहेगा, कैल्सी जो है वो प्रेजेंट रहेगा तो इसको आप इजिली कैलकुलेट कर सकते हो, चौदह हजार, चौदह हजार divided by one two five pi, one two five pi. इसको आप कैलकुलेट जो है वो आप लोग डायरेक्टली कर सकते हो, नहीं करना है कोई बात नहीं, नहीं करना आपके पास क्या है सर कोई बात नहीं, ठीक। तो अभी क्या है, अभी आपके पास feed per tooth, feed per tooth of cutter निकालना है। तो यहां पर आपके पास क्या सर फीड पर मिनट की अगर आपने बात किया, फीड पर मिनट की बात किया तो यहां पर आपके पास क्या sir feed per teeth, feed per teeth into आपके पास क्या सर, इंटू आपके पास क्या सर फीड पर टीथ इंटू आपके पास क्या सर, कितने आपके पास क्या सर बेसिकली जो है वो टूथ टीथ है, ठीक, और आपके पास एन। आपको चाहिए क्या, ये फीड पर टीथ चाहिए, फीड पर टीथ चाहिए। आपको एन की भी वैल्यू नहीं पता, टी आपको पता है, टी आपको क्या है पता है, एन आपने ऊपर से यहां से निकाला है। फीड पर मिनट आपको पता है कि सर ये कितना है, फीड पर टूथ निकाल लो यहाँ से, फीड पर टूथ निकाल लो, तो ये निकालोगे तो आपके पास क्या sir feed per minute, feed per minute divided by आपके पास क्या sir divided by T into N, T into N. Feed per minute आपके पास कितना दे रखा है, ये आपके पास दे रखा है with table transverse, table transverse आपके पास कितना सर ये आपको दे रखा है, ठीक, ये आपके पास क्या सर, ये सॉरी ये आपके पास कटिंग पर ये कटिंग स्पीड दे रखी है ना ऊपर यहाँ पर कटिंग स्पीड, ठीक, ये आपके पास कटिंग स्पीड सी एस, ठीक। फीड पर मिनट आपको ये मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, फीड पर मिनट आपके पास कितना सर, आपके पास hundred M M per minute, hundred M M per minute.
ठीक, तो यहाँ से आपके पास क्या सर, यहाँ से आपके पास क्या सर, यहाँ से आपके पास क्या है, ये फीड, फीड पर मिनट आपको दे रखा है कितना सर, हंड्रेड डिवाइडेड बाय आपके पास कितना, टी कितना दे रखा है, ठीक, टी, टी की बात किया तो टी आपके पास आपको पता है सर यहाँ पर दस टीथ है, ठीक है, दस टीथ है, बिल्कुल सर दस टीथ है आपके पास। और क्या सर, चौदह इंटू एक हज़ार, चौदह इंटू एक हज़ार मतलब अलग अलग करके लिख लिया आपके पास क्या सर, पाई इंटू एक सौ पच्चीस। देखो यहाँ से आपको ऐसे लिखने में आसानी क्या रहेगी, ऐसे लिखने में आसानी ये रहेगी कि आप ये इनको क्या कर सकते हो, इजीली यहाँ से कट आउट कर सकते हो, यहाँ से आराम से क्या कर सकते हो, इसमें कटिंग जो है वो कर सकते हो। ये दो जीरो से दो जीरो यहाँ पर आपके पास चले जाएंगे, नीचे कितना बचा, नीचे बचा आपके पास चौदह सौ, चौदह सौ डिवाइडेड बाई पाई। तो इसको आप यहाँ से क्या कर लो, इसको यहाँ से सॉल्व कर लो, क्या आया है आपके पास, pi into one twenty five, pi into one twenty five divided by, divided by आपके पास hundred into hundred into fourteen, hundred into fourteen, ये आपके पास क्या है सर, निकल कर आया, निकल कर आया, ठीक, ये आपके पास निकल कर यहाँ से आया। तो पच्चीस एकम पच्चीस पंचे, पच्चीस पंचे आपके पास एक सौ पच्चीस, पच्चीस चक्कू सौ, ठीक, ये भी कर सकते हो। इसके बाद आप यहाँ से क्या थोड़ा और इसको तोड़ना है तो फिर और तोड़ सकते हो, क्या सर, बाईस बटा सात, बाईस बटा सात इंटू चार इंटू चौदह, ठीक, ऊपर आपके पास क्या सर पाँच, इसको भी और, और ब्रेक डाउन कर सकते हो, और ब्रेक डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो अब इसको आप क्या कर लो, सॉल्व कर लो, यहां से आपके पास कैलकुलेशन आ जाएगी। जब इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास एग्जैक्टली जो है, ठीक है, एग्जैक्टली आपके पास फीड पर टूथ आपके पास आ जाएंगे कि आपके पास एक, एक एम एम फीड पर वो कितने जो है वो आपके पास टूथ हैं, कितने टीथ आपके पास हैं, ठीक, कितने टीथ जो हैं वो आपके पास यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक। अब इसको कैलकुलेट कर लो आप लोग, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से अगर आप बात करोगे तो इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास point two eight six M M आपके पास आ जाएगा। मैं आपको आंसर बता दे रहा हूँ, आप लोग कैलकुलेटर अलाउड है वर्चुअल कैलसी, आप जाकर इसको चेक कर सकते हैं। Point two eight six M M आपके पास क्या हो जाएगा बेटा, इस क्वेश्चन का सही आंसर, सही आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, इसमें कोई होप्स की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो सबसे पहले जिसको नहीं समझ में आया दोबारा से समझ लो, डायमीटर दे रखा था तो सबसे पहले आपने डायमीटर लिख लिया, ठीक, टीथ दे रखे थे तो आपने दस टीथ लिख लिए, स्पीड दे रखी थी कि चौदह मीटर पर मिनट की, तो चौदह मीटर पर मिनट की आपने स्पीड देख ली, तो स्पीड को एमएम में बदलना क्यों, आपको एमएम में जरूरी था क्योंकि ये किसमें दे रखा है, एमएम में दे रखा, ठीक। चलो इसको बदल लिया, एमएम में बदलने के बाद यहाँ से एन की वैल्यू निकाली, एन की वैल्यू निकाली, फीड पर मिनट आपको दे रखा है, फीड पर मिनट में फीड एक मिनट में कितनी हो सकती है, तो कितने टूथ हैं, फीड पर टूथ कितने हैं, और आपके पास स्पीड किस रेट से आप स्पीड चला रहे हो, वहां से आपने क्या निकाल लिया, फीड पर टूथ निकाल लिया, तो वो आपके पास कितना है, आया है पॉइंट टू एट सिक्स आपके पास आया, पॉइंट टू एट सिक्स आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which of the following, which of the following is a single point cutting tool. यहां पर सिंगल पॉइंट कटिंग टूल आपके पास कौन सा है, हेक्सा।
Hexa blade, grinding wheel, milling cutter, parting tool. ठीक, तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। हेक्सा ब्लेड बहुत सारे ब्लेड्स होते हैं, ठीक, ग्राइंडिंग व्हील में बहुत सारे एब्रेसिव्स होते हैं, तो ये बेटा आपके पास क्या है सर, आपके पास मल्टी पॉइंट है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स हैं, ये आपके पास मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स हैं। मिलिंग कटर आपको पता है भाई कटर होगा उस पर multi cutter multi multi tooths होंगे, तो ये भी आपके पास क्या है sir, multi multi point cutting tool है, ठीक है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है, ठीक, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है। अब आपके पास क्या बच गया भाई, पार्टिंग टूल जो होता है ये सिंगल पॉइंट होता है, ये आपके पास एसपीसीटी होता है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है, ठीक है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है। चलिए, preferred instrument for measuring the depth of hole, यहां पर आपके पास क्या बोला है, डेप्थ ऑफ होल को मेजर करने के लिए, स्लॉट्स को मेजर करने के लिए, रिसेस को मेजर करने के लिए आपके पास किस इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करते हो, vernier depth gauge, feeler gauge या फिर आपके पास स्क्रू गेज या वर्नियर कैलिपर, किसका इस्तेमाल करते हो, किसका इस्तेमाल करते हो। यहां पर अगर आप बात करोगे, यहां पर अगर आप बात करोगे तो किसका इस्तेमाल आप करते हो, ठीक, किसके लिए आप preferred instrument for measuring depth of holes, depth of holes के लिए, तो डेप्थ ऑफ होल्स मेजर करने के लिए आपके पास क्या भाई डेप्थ गेज का इस्तेमाल होगा, वर्नियर डेप्थ गेज का इस्तेमाल होगा, तो ऑप्शन है आपके पास क्या sir, answer correct. Vernier caliper बोलोगे तो भाई ये आपके पास डेप्थ में मेजरिंग, डेप्थ में मेजरमेंट जो है वो नहीं दे पाएगा, ठीक, डेप्थ में मेजरमेंट जो है वो नहीं दे पाएगा, दैट्स वाई आपका आंसर यहाँ पर नहीं सही होगा, दैट्स वाई आपके पास आंसर यहाँ पर नहीं सही होगा, ठीक है। चलिए next question, which of the following teeth does a broach है। ब्रोच में आपके पास कैसे टीथ होते हैं, कैसे टूथ आपके पास होते हैं, सेमी फिनिशिंग टीथ होते हैं, रफिंग टीथ हो, होते हैं, या फिर आपके पास फिनिशिंग टीथ होते हैं, या फिर सभी तरीके के टीथ होते हैं ब्रोच टूल में, ठीक है। ब्रोच, ब्रोचिंग टूल के अंदर, ब्रोचिंग टूल के अंदर आपके पास, आप ब्रोचिंग टूल सबसे पहले करता क्या है, तो भाई ये आपका मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है, ठीक है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है, ठीक है, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है ब्रोचिंग टूल। अब broaching tool multi point cutting tool है, तो आपको पता है ये इसमें आपके पास क्या है भाई, यहाँ पर आपके पास रफनेस को भी हटाना है, तो रफिंग टीथ भी आपके पास है, ठीक, आपके पास सेमी फिनिशिंग टीथ भी है, सेमी फिनिशिंग टीथ भी होते हैं, और यहाँ पर आपके पास क्या सर फिनिशिंग टीथ भी होते हैं। तो मतलब यहाँ पर आपके पास बेटा तीनों तरीके के, तीनों तरीके के टीथ जो है वो आपके पास यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव आपके पास क्या है सर, आंसर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑल ऑफ द ऑप्शंस आपके पास करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी आपके पास यहाँ पर क्या है, परम सत्य हो जाएगा। चलिए यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं फाइव, फाइव डिग्री, ठीक है, फाइव डिग्री साइन बार, ठीक है, sine bar is elevated 2.5 minutes, ये आपके पास सॉरी मिनट में दे रखा, डिग्री में नहीं दे रखा, 5 minutes sine bar is elevated to two point 2.50 minutes, what angle stimulated. यहाँ पर आपको पता है जैसे कई बार साइन बार के लिए, ठीक है, साइन बार के लिए, साइन बार का डायग्राम देख लो, यहाँ से साइन बार का कॉन्सेप्ट क्लियर। एंगल को मेजर करने के लिए यूज करते हैं, कोई सरफेस है, ठीक, एक हम लोग रखते हैं कुछ स्टैंडर्ड ब्लॉक जिसकी एक सर्टेन हाइट आपके पास होती है, ठीक है, कुछ की कुछ सर्टेन हाइट आपके पास होती है। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास स्टैंडर्ड ब्लॉक, ठीक है, स्टैंडर्ड ब्लॉक है, ठीक। अब इसके ऊपर आपके पास साइन बार लगाते हैं, साइन बार का एक व्हील यहाँ पर और एक व्हील आपके पास क्या सर इस जगह पर, ठीक। इनके सेंटर से होते हुए जितनी इनके सेंटर्स के बीच की जितनी लेंथ होती है वही आपके पास क्या बोलते हैं, वही साइन बार की लेंथ होती है। ये आपके पास क्या कुछ इस तरीके से आपके पास क्या सर मिलेंगे, कुछ इस तरीके से आपके पास क्या सर मिलेंगे। अब इसके बीच में आपके पास क्या सर एंगल बनता है कितना सर, थीटा, ठीक। इसके बीच में एंगल कितना होता है, थीटा बनता है, या फिर इस ये जब नीचे की तरफ आएगा तो इनके बीच में जो स्टेशनरी सरफेस है इसके बीच में जो एंगल बन रहा है ये कितना बन रहा है, थीटा एंगल आपके पास यहाँ से बनता है, थीटा एंगल यहाँ से बन रहा है। तो आपके पास आपके पास यहाँ से आप सिंपल सा साइन थीटा लगा दो, क्योंकि देखो अगर ये कुछ इस तरीके से ट्राई एक एक पाइथागोरस वाला कॉन्सेप्ट तुमको दिख रहा होगा, पाइथागोरस वाला कॉन्सेप्ट आपको दिख रहा होगा कि साइन थीटा इक्वल्स टू आपके पास कितना, आपके पास जो परपेंडिकुलर अपॉन में परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, तो साइन थीटा इक्वल्स टू यहाँ पर क्या हो जाता है, एच अपॉन में एल हो जाता है, ठीक, एच अपॉन में एल हो जाता है। तो साइन थीटा निकालने के लिए यहाँ पर एच जो दे रखा है, एच कितना दे रखा है, एच दे रखा है फाइव मिनट्स, फाइव मिनट्स, और एल कितना दे रखा है बेटा, एल दे रखा है 2.50 मिनट। तो यहाँ पर एच की बात करेंगे तो आपके पास क्या सर 5 मिनट, और एल की बात करेंगे तो 2.5, तो यहाँ से 2.5 मिनट, ठीक। तो यहाँ से अगर आप बात करोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, डायरेक्टली डायरेक्टली सॉरी सॉरी, ठीक। तो यहाँ पर आ, मैं उल्टा लिख दिया, यहाँ पर आपके पास क्या होगा भाई, यहाँ पर एच बाई एल होगा, तो एच बाई एल जैसे ही लिखोगे तो वैल्यू कितनी है, ठीक, वैल्यू आपके पास कितनी है, सॉरी एल बाई एच, लाल बटा लाल बटा कक्का से आप देखोगे तो आप लंब अपॉन में क्या सर आप, आपके पास हाइपोटेनस एच बाई एल। तो यहाँ से अगर आप बात करोगे, ठीक, यहाँ से आपके पास क्या करोगे सर, बात करोगे, ठीक, तो यहाँ से आपके पास एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, ठीक है, मतलब आपके पास एच की वैल्यू दे रखी है फाइव और इसकी क्या दे रखी है sir two point five, two point five, ठीक, इसकी कितनी दे रखी है टू पॉइंट फाइव, ठीक। तो बेसिकली अगर आप यहाँ से बात करो, ठीक, अगर आप यहाँ से बात करो तो देखो ये क्या है, ये थोड़ा सा मैंने उल्टा लिख दिया, ठीक, ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पर स्पेसिंग जो है वो उल्टी कर दी, ठीक, स्पेसिंग जो है वो आपके पास क्या है सर, आपके पास उल्टी कर दी। साइन बार जो है, साइन बार की लेंथ आपको ये दे रखी है, साइन उल्टा यहाँ पर लिख दिया, साइन बार की लेंथ ये आपके पास साइन बार है फाइव पॉइंट डबल जीरो मिनट का क्या है साइन बार है, और आपके पास ये एलिवेटेड है कितना आपके पास ढाई मिनट पर, तो ये आपके पास एच हो जाएगा। तो अब ये एच वाई एल जो है वो सही है, एच वाई एल जो है वो अभी सही है, ठीक, वो अपना सही था, कॉन्सेप्ट सही था, बट वो थोड़ा सा पढ़ने में डिस्टर्बेंस हो गया। साइन बार बेसिकली क्या बताएगा, साइन बार तो लेंथ ही बताएगा, ठीक, लेंथ ही बताएगा, तो ये आपके पास पाँच रहेगी, तो ये आपके पास क्या sir two point five divided by five, तो यहाँ से अगर आप देखो तो ये आपके पास क्या sir one by two sine theta का मतलब आपके पास अगर यहाँ से क्या होगा sir one by two sine theta का वन बाई टू मतलब साइन थीटा जो है साइन थीटा में वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, साइन थर्टी की होती, साइन थर्टी की होती तो थीटा इक्वल्स टू यहाँ से कितना आ गया thirty degree, theta equals to कितना आ गया यहाँ से थर्टी डिग्री आ गया, थर्टी डिग्री आ गया। ऑप्शन आपके पास क्या सर, ऑप्शन आपके पास सी करेक्ट, ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगा बेटा सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। The operation of smoothing, the operation of smoothening and squaring the surface around a hole, ठीक है, मतलब किसी होल के अराउंड, किसी होल के अराउंड, ठीक है, आप क्या करते हो, स्मूथिंग ऑपरेशन करते हो या फिर सरफेस को स्क्वायर करने का ऑपरेशन जो होता है वो क्या होता है। देखो यहाँ पर आपके पास क्या है sir, counter sinking. Counter sinking basically आपके पास क्या है, जो भी, जो भी आपने कहीं पर भी एंड है, कोई भी पॉइंट का एंड है, वहाँ पर बेसिकली आपने क्या कर दिया, कोई वी शेप का ऑब्जेक्ट बना दिया। काउंटर बोरिंग, जब आपने होल को एनलार्ज किया तो उसके किसी एक एंड पर, किसी एक एंड पर आपने कुछ, कुछ जो है वो वी शेप का होल बनाया, ठीक। इसमें जो, अ, काउंटर सिंकिंग में जो होल बनाते हैं तो उसमें कुछ इस तरीके से एजेस जो है वो बाहर भी छोड़ देते हैं, बाहर भी छोड़ देते हैं, ठीक। अब बाकी आपके पास स्पॉट फेसिंग के अंदर हम लोग क्या करते हैं भाई, स्मूथनिंग करते हैं, ठीक है। किसी एक पर्टिकुलर जगह पर, किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पर स्क्वायरिंग करते हैं, स्क्वायरनेस प्रोवाइड करते हैं और स्मूथिंग करते हैं, जो भी स्ट्रेट एजेस होती हैं उनको, स्ट्रेट एजेस होती हैं तो उनको हम लोग स्मूथ करने का काम यहाँ पर करते हैं। तो यहाँ पर आपके पास क्या करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी। एक लास्ट क्वेश्चन आज के लिए देखते हैं, बाकी पर चर्चा हम लोग अपनी नेक्स्ट सेशन के अंदर करेंगे। Which of the following is the reverse of electroplating. यहां पर आपके पास रिवर्स ऑफ इलेक्ट्रोप्लेटिंग आपके पास क्या होता है, इलेक्ट्रोपॉलिशिंग, हॉर्निंग, सुपर फिनिशिंग या फिर लैपिंग। तो यहां से बात करेंगे reverse of electroplating. Reverse of electroplating में हमारे पास क्या, तो आपके पास इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो रही है, ठीक, इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो रही है, इलेक्ट, अ, किसकी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग की। तो मटेरियल आपके पास क्या है सर, यहां पर आप जो है एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हो, एक जगह से निकालते हो दूसरी जगह पर चढ़ा देते हो, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पर आपके पास हॉर्निंग एक सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस है, ये भी सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस है, super finishing surface finishing process है। तो यहाँ पर आपके पास क्या सर, इलेक्ट्रो, आ, पॉलिशिंग, ठीक है, इलेक्ट्रो पॉलिशिंग आपके पास क्या, किसी भी लेयर पर चढ़ाना। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में हम लोग एक जगह से मटेरियल को रिमूव कर रहे हैं, इलेक्ट्रोपॉलिश में हम लोग क्या कर रहे हैं, मटेरियल को चढ़ा रहे हैं। तो option A is a correct answer, option A is a correct answer, ठीक है। तो चलिए फिलहाल के लिए आज के लिए सेशन को यहीं पर, अ, यहीं तक रखते हैं। बाकी, बाकी क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, फर्दर क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू क्लास। कोई भी डाउट रहता है तो आप, अ, बेफिक्र होकर कमेंट डाउन करिए, ठीक है। आपको सारी चीज़ें जो है वो, अ, मैं बताऊंगा। कोई भी डाउट रहता है आपका Mechanical engineering से रिलेटेड या फिर RRB JE की प्रिपरेशन से रिलेटेड, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। थैंक यू सो मच, मुलाकात करते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.